अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआ से हम भी अच्छे हैं। तो यहाँ पर आज मैं ना घी निकाल रही हूँ और मलाई जब जम जाता है ना, एक दो डब्बा हो जाता है तो घी निकाल लेते हैं, काम आ जाएगा। ऐसे भी घी इतना महँगा है ना तो जब मलाई निकलता, बच्चे मलाई खाना पसंद नहीं करते और मलाई मुझे तो बहुत पसंद है मलाई, बट मैं नहीं खाती हूँ। चलो घी निकल जाता तो घी के लिए कब से करी थी तो मैं चलो घी निकाल देते हैं उसका, ठंडा हो जाएगा तो फिर डब्बे में डालूँगी। और यहाँ पर ही मैं बना रही हूँ करेला की सब्ज़ी। आज मैं करेला की रेसिपी डालूँगी। आप सब करेला तो ऐसे बहुत कम लोग जो है ना पसंद करते हैं, क्योंकि ये इतना करू रहता है ना, इतना करू रहता है कि मुझे भी पहले बिल्कुल पसंद था, एकदम चीर आता था मुझे करेला के नाम से, एकदम गुस्सा आता था। और जब मैं बनाने लगी ना तो आप यकीन नहीं करोगे, मेरे बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं और बहुत पसंद आता है। गुनगुन तो बोलती, मम्मी ये तो लगता ही नहीं कि करू है बिल्कुल भी, ये तो करेला कितना अजीब सा लगता है। तो जब मैं बनाई ना तो बहुत पसंद करते बच्चे। तो मैं सोची क्यों ना आप सबको भी रेसिपी मैं जब बता देती हूँ कि इसे किस तरह से बनाते हैं। इसे ना पहले ऊपर का जो रहता है ना छिलका, वो निकाल देंगे, उसमें बहुत करूपन रहता है, उसको पूरा चाकू से साफ़ कर देंगे। और उसके बाद गोल गोल कटिंग करके या जैसा भी शेप बनाना रहता है, जिसको कई लोग लंबा ही बनाते हैं, मैं लंबा ही बनाती हूँ बट गोल भी अभी ऐसे सूखा बनाऊंगी प्याज के साथ। तो इसमें ना नमक डाल के छोड़ दिया, अच्छे से नमक थोड़ा ज़्यादा करके क्वान्टिटी में ना नमक डाल करके इसे अच्छे से मिला के मिक्स करके छोड़ दे देने से ना फिर वो क्या है कि उसका पूरा जो करूपन रहता है ना वो पूरा निकल जाता है। तो मैं अभी थोड़ा देर के लिए छोड़ दूँगी, बाकी दूसरा काम कर लेती हूँ। इसे मैं ढक के रख दी थी कुछ देर के लिए, आधा घंटा पौन घंटा जैसे सब्ज़ी काट के पहले रख दे बनाने से, उसके बाद फिर अच्छे से पानी में धो लिए इसका जो भी नमक का जो करूपन जो रहता है ना इसका वो निकल जाता तो अच्छा रहता है। और ये ना मैं अपनी मम्मी जी से सीखी हूँ, सासू माँ से, वो बहुत अच्छा बनाती थी। और वो तो खैर करू खा लेती थी कि उनको उनको शुगर था ना, तो वो इसलिए खा लेती थी कि थोड़ा फ़ायदा करता कर, करूपन और डायबिटीज़ वालों के लिए, बट हम लोग तो खा ही नहीं सकते। तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। तो मैं सोची चलो आज आप सबको बताती हूँ इसे कैसे बनाते हैं, और जो नहीं खाता होगा ना वो भी खाने लगेगा और मुझे ज़रूर याद करेगा कि सच में आप अब इतना अच्छा बनाई कि वाकई यकीन नहीं आ रहा, इतना मतलब अच्छे से बनाई। अब तो बस मैं ना इसे छान दी हूँ अच्छे से, पानी इसका अच्छे से निखर जाए, पानी पानी मत रहे, तो पानी डाल कर मतलब ये करके छोड़ देना। फिर कढ़ाई में इसे बहुत, इसमें ज़्यादा कुछ लगता भी नहीं है, बस प्याज की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती, बट अभी मैं प्याज पहले तो मैं इसको तेल में ना ऐसे ही फ्राई कर दी हूँ, जैसे कुछ भी नहीं डाल करके, सिर्फ तेल में ऑयली फ्राई करना है। अच्छे से फ्राई करके थोड़ा सा आधा, मतलब पूरा नहीं होना चाहिए, आधा लगना चाहिए कि हाँ थोड़ा सा ये और बनेगा, बाकी जितना उतना ही मतलब दो चार हल्का ब्राउन टाइप का हो जाए तो फिर निकाल देते हैं।
और इसमें ना प्याज और टमाटर ज़्यादा लगता है, लेकिन अभी प्याज भी बहुत महँगा और टमाटर भी बहुत महँगा है। तो मैं इसलिए ना थोड़ी सी कम क्वांटिटी में प्याज और टमाटर डाली हूँ, फिर भी बहुत अच्छा बना अच्छा ही बनता है, ऐसा नहीं है। हाँ जब कोई भी चीज़ ज़्यादा डालते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा बनता है, बट मैं ना प्याज को बचा ली क्योंकि <laughs> महँगा है प्याज ना तो उसको थोड़ा सा रोक दी, किसी और सब्ज़ी में काम आ जाएगा। जब कोई भी चीज़ महँगा रहता है ना तो बहुत हिसाब से चलाना पड़ता है, और जब घर आपको चलाना पड़े तो और ज़्यादा बहुत सोचना पड़ता है, नहीं यार काम आ जाएगा, इतना ज़्यादा एक ही बार में देने से क्या मतलब। तो बस यहाँ पे देखिए आप सब करेले की रेसिपी और इसमें हल्का सा हल्दी, नमक और लाल मिर्च जो होती है ना, कश्मीरी लाल मिर्च, वो डालते हैं। बस ये तीन चीज़ डलाता है, नमक, हल्दी और लाल मिर्च। और मैं डिटेल्स में बता रही हूँ, कुछ लोग बोलते हैं आप भी अब डिटेल्स में बताया करो तो मैं सोची क्यों ना मैं डिटेल्स में ही बता देती हूँ रेसिपी। और आ, किसी ने इडली की मुझे कमेंट किया था कि आप इडली की बन रेसिपी फुल रेसिपी देंगे इडली की चटनी की भी अच्छे से। तो इंशाल्लाह जब मैं बनाऊँगी तो ज़रूर दूँगी। अभी तो नहीं हफ़्ता पंद्रह दिन में एक दिन मैं कभी बना लेती हूँ। काफ़ी दिन से नहीं बनाई हूँ इंशाल्लाह बनाऊँगी तो ज़रूर डालूँगी रेसिपी। इसी तरह आप सब मुझे सपोर्ट करते रहे और प्यार देते रहे तो मैं इंशाल्लाह आगे खाना तो बनाना मेरा एक हॉबी है, बहुत अच्छा लगता है। बट कुछ चीज़ें नहीं रहती है ना तो बहुत सोच के बनाना पड़ता है, इसलिए मैं ज़्यादा अभी खाने पे ध्यान नहीं देती, इतना ज़्यादा नहीं बनाती हूँ। हाँ इंशाल्लाह आप सबका सपोर्ट रहेगा ना तो मैं ज़रूर बनाऊँगी और आगे जब आगे बहुत अच्छा हो जाएगा, अपने पास पैसे रहेंगे तो और भी सोचना नहीं पड़ेगा कुछ भी बनाने के लिए तो मैं हर एक चीज़ बना सकती मैं बस एक बार किसी चीज़ को देख लेती हूँ, समझ लेती हूँ ना तो मुझे आ जाता है, आइडिया हो जाता है कैसे बनाना पड़ता है। तो फिर यहाँ पर घी भी ठंडे हो गए थे तो मैं जार में रख दी। अच्छा खासा मतलब आधा किलो जैसे घी निकल गया था तो ये बच्चों को रोटी में, चावल में काम आ जाएँगे। तो बस यहाँ पे मैं ना जोया को छोड़ने ट्यूशन जा रही हूँ। हाँ किसी ने मुझे कमेंट किया था कि आप मेरे बारे में बताइए, वो हाँ, उनके हस्बैंड उनके साथ चीट करे, शादी कर लिए किसी और से और उनके तीन बच्चे हैं। तो मैं, मेरा जब देखी ना, मैं एक mere chaar तो उन्होंने भी मुझे कमेंट किया, मैं एक मेरे तीन हैं। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे धोखा दिया, चीट किया, दूसरी शादी कर ली, उसके साथ रह रहे हैं। आप मेरे बारे में बताइए आप ही। तो मैं सोची क्यों ना बता दूँ। और ये single mother बनना ना आसान नहीं है, बहुत टफ है। तो यहाँ पे जोया को छोड़ने के बाद ट्यूशन से फिर मैं एक्वेरियम वाले वही अंकल को बुला ली थी, वो साफ़ कर रहे थे। तो single mother बनना आसान है, जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है और बहुत ये टफ है। हम चाह के भी मतलब किसी को अपना दर्द बता नहीं सकते, बस Allah को बताते। उसने भी कहा वह कि मैं हर बात Allah से ही शेयर करती हूँ। जब आपका ब्लॉग देखी, आपसे जब आ, मिली, आपसे जब आपका ब्लॉग देख के बहुत हिम्मत आई, अच्छा लगा और मैं सेम स्टोरी हमारी है हम दोनों की। तो हाँ ऐसे तो बहुत सारी स्टोरी सेम मिलती है। ऐसा नहीं है कि एक मेरे साथ ही ऐसा हुआ है, बहुतों के साथ ऐसा होता है। तो यही ज़िंदगी है, यही लाइफ है। इंसान का और कुछ भी नहीं, बस अकेले single mother बनना आसान नहीं है। और ये हमें शौक़ नहीं होता बनने का, ये सामने वाला इंसान हमें मजबूर कर देता है, वो इस कदर हमें धोखा देता है, हमें इतना मेंटली इतना डिस्टर्ब कर देता है ना कि हम मजबूर हो जाते हैं। ऐसा लगता है फिर इस रिश्ते से अलग होकर के ही हम सुकून से अपने बच्चों के साथ रहे। तो यहाँ पर हम लोग आ गए थे रिलायंस स्मार्ट। मेरी भाई की वाइफ जो है मदीहा, उनको लेना था तो वो आ गई थी शाम में मगरिब के बाद कि अभी चलो ना कुछ ले करके आते, सामान मुझे लेना है रिलायंस से, चलो। तो वो भी साथ में मुझे बोली तुम चलो ठीक है मगरिब टाइम मैं भी चलो घर का काम हो गया था तो आ जाती हूँ मैं। एक तो मैं जल्दी आने के लिए नहीं करती हूँ कि मेरा ना सर घूमता है सबको देख देख करके, जितना चीज़ मैं देखती हूँ ना तो मेरे सर में दर्द होने लगता है, फिर सोच सोच के कि काश मैं भी लेती है, ऐसा लगता है। तो इस वजह से आ रहा है, लेकिन फिर थोड़ा मन बहल जाता है, अच्छा लगता है निकल जाओ तो, इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है कभी कभी जानबूझ के भी हम निकलते हैं। और ये मेरा छोटा सा देखिए कितना प्यारा, ये मेरा नाम मतलब मेरा दिल आ गया इसके ऊपर, इतना मुझे पसंद है ना ये बैग कि मैं बता नहीं सकती, लगता दो तीन ठो मैं लेकर, और ये बहुत कम रेट का था, ये हंड्रेड रुपीज़ का ही विशाल से ली थी, बहुत प्यार सा। पहले सिस्टर ली, उसका देख करके मुझे इतना पसंद आया कि मैं ले, और मैं एक ली हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मैं और एक दो ले लूँ, उसको अपने पास रखूँ। अब मैं जब भी निकलती हूँ बाहर तो उसको ही लेके निकलती हूँ। और शाम का टाइम था तो मैं यहाँ पर आके अरे चलो बच्चों को कुछ काट के दे देती हूँ खाने के लिए, बच्चे खाएंगे तो अच्छा लगेगा उन लोगों को। और भूख भूख कर रहे थे, कुछ बनाने की फरमाइश भी हो रही थी, तो मैं सोची पहले फ्रूट्स काट के दे देती हूँ, कुछ कुछ खा लेंगे जब तक ना मैं कुछ और तैयारी करूँ, कुछ बनाऊँगी। तो बस आज मैं शाम में ना गुलगुला बनाने जा रही हूँ। आप सबको गुलगुला की रेसिपी मैं अच्छे से बता दूँ। यहाँ पर ही मैदा ली हूँ मैं दो कप, हाँ दो कप मैदा है, दो ढाई कप ऐसे, थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी बना अपने हिसाब से आप बना सकते हैं जितना बनाते हैं। और जब भी गुलगुला बनाना बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत ही इजी है। हाँ नहीं बनाते जब तक ना तब तक हमें कोई भी चीज़ बहुत टफ लगता है कि ये बहुत मुश्किल है, ये हम नहीं बना सकते, लोग कैसे बना लेते हैं, लेकिन किसी भी चीज़ को करते रहो ना तो वो चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं होती है। हाँ खैर एक्सपीरियंस भी होता है, मेरा इतने साल का एक्सपीरियंस है इसलिए मैं इतनी आसानी से बता दे रही हूँ, हर कोई नहीं बना पाता। तो उसमें ना केला ज़रूर डाले, दो तीन पीस छोटे छोटे था तो मैं तीन डाल दी, और शक्कर डाले एक साथ उसी में, और इसे मिक्स। कई लोग तो पहले गुलगुला हाथ से घुमाते थे, पर मैं हाथ से नहीं घुमाती हूँ, मैं मिक्सी में घुमा देती हूँ अच्छे से। और ये ना सोप है, मैं बता देना चाहती हूँ कि आप लोग को समझ में नहीं आएगा क्या चीज़ डाले हैं आप ही आप, तो ये सोप है और ये सोडा है, सोप से भी अच्छा रहता है। और सोडा तो बिना सोडे के तो स्पंज ही नहीं आएगा, तो मज़ा ही नहीं आएगा। किसी भी जैसे इस टाइप की चीज़ें होती हैं ना, छानने वाली चीज़, भजिया हो गया, गुलगुला हो गया, इसमें सोडा ज़रूरी है। और यहाँ पे मैं दूध से मिलाई, पानी नहीं डाली, पानी मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आता है पानी डालना, तो दूध से अच्छे से ग्राइंड कर दे, थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे कि ज़्यादा पतला मत हो जाए, या पतला हो भी गया तो आप ऊपर से बेसन मैदा डाल सकते हैं, सॉरी बेसन बोल दी मैं, मैदा डाल सकते हैं, अपने हिसाब से बनाते रहे। तो बस यहाँ पर <laughs> बच्चे मस्ती कर रहे थे, आ गए मेरे साथ किचन में। तो ये देखो, ये है मेरी फैमिली, सिस्टर भी आई थी। और जब कोई घर पे आता है तो मुझे लगता है कि मैं कुछ ऐसे कुछ घर का ही कुछ बना दूँ, जो मैं हमेशा ही बनाती हूँ, जब भी कोई आता है तो मुझे घर का ही बनाना पसंद आता है।
वहाँ जाकर बाबू फ़ोन कर रहे हैं।
तो बस यहाँ पे गुलगुला छान रही हूँ मैं तो बस बच्चे खाएँगे इंजॉय करेंगे। तो बस यही कहना है कि single mother बनना आसान नहीं है, इनकी लाइफ बहुत टफ होती है और अल्लाह किसी को भी ये दिन ना दिखाए, मैं यही दुआ करूँगी क्योंकि हम अपनी खुशी शेयर नहीं कर सकते, कोई ऐसा है नहीं हमारा।
लो निकालो।
और ना हम कभी तकलीफ़ में होते बच्चों की वजह से, कभी कुछ ऐसा होता है तकलीफ़ जैसे खूब रोने का मन करता है, लेकिन हम किसी को बता नहीं सकते। तो वहाँ पर अपने आप को बहुत अकेला महसूस करते तो खैर अल्लाह है तो इस बात से ही सब्र आ जाता है कि अल्लाह है। तो मेरे अम्मी की एक बात याद आ जाती है, बचपन में सुनती थी कि जिसका कोई नहीं होता ना उसका खुदा होता है, अल्लाह होता है। तो ये बात बहुत सब्र देता आपको कि चलो कोई नहीं है, अल्लाह तो है ना। तो बस फिर भी मैं बोलूँगी आसान नहीं है single mother अकेले रह करके सब कुछ फेस करना, बच्चों का पढ़ाई लिखाई, स्कूल आना जाना, हर ए टू जेड आपको खुद ही करना पड़ता है बिना किसी सपोर्ट के, ना कोई आपको समझता है। और लोगों को देखने वालों को ये लगता है कि हम बहुत खुश हैं, हम बहुत हैप्पी हैं, छोड़ के हमें शौक़ था, ऐसा लगता है कि हाँ हस्बैंड को छोड़ के हम अकेले रहें, आज़ादी तो ऐसा नहीं है, जिस पे बीतती वही जानता है। और ऐसी कई सारी लेडीज़ें हैं single mother जो अकेले सब कुछ फेस कर रही हैं। और मैं सबके लिए दिल से दुआ करती हूँ कि अल्लाह हमें हिम्मत दे, हमें इतना काबिल बना दे, हमें इतनी ताकत दे कि हम अपनी ज़िंदगी जैसे आज हमारे बच्चे हैं, ठीक है, बच्चों को हमारी ज़रूरत है, कल हमें बच, हमें ज़रूरत होगी बच्चों की, लेकिन शायद उस टाइम बच्चे भी हमारे साथ ना रहे, हमारा साथ दे या ना दे तो ये इतना आसान नहीं होता है। लेकिन अल्लाह हम सबकी ज़िंदगी को आसान करे, आफ़ियत वाली ज़िंदगी हो, बस हमें सब्र करना है, अल्लाह पे यकीन रखना है और इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजारना है अल्लाह पे यकीन करके। तो बस ये था मेरा आज का ब्लॉग। I hope आप सबको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा जल्दी से एक प्यारा सा कमेंट कर दें मेरे लिए, मुझे बहुत हिम्मत आ जाएगी आप सबके कमेंट से और बहुत अच्छा लगेगा मुझे। और मैं चाहती हूँ इसी तरह आप सबसे जुड़े रहूँ जब तक मेरी ज़िंदगी अच्छी अच्छी बातें करते रहूँ। आपको भी, आपका भी जो भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता सकती हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मुझे आप इस काबिल समझे कि आप मुझे बोलती हैं कि आप मेरे बारे में बताओ, मेरा नाम लो, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।